नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे 30 general studies के वन लाइन क्वेश्चन सीरीज। दोस्तों ये इसका बाईसवां भाग है। पहले के पार्ट्स आप प्लेलिस्ट में जाए चेक कर ले, वहाँ मिल जाए, क्योंकि दोस्तों हर एक वीडियो, हर एक क्वेश्चन, हर एक पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसमें कम समय में आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ने के लिए ये आप सीरीज़ को अपना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel full preparation Adda में। दोस्तों वीडियो लाइक कर लें, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें और हाँ नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, आइए चलते हैं वीडियो शुरू करते हैं और हाँ पूरे वीडियो में जरूर बने रहे कि क्वेश्चंस वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेशन वाले होने वाले हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि न्याय दर्शन को प्रचलित किया था, दोस्तों वो किया था गौतम ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, योग दर्शन के प्रतिपादक थे, तो दोस्तों ये थे पतंजलि। इन्होंने योग के बारे में लोगों को बताया और इसकी बारे में जानकारी दी। अगला है संगम युग का संबंध कहाँ के इतिहास से है? दोस्तों तो ये है तमिलनाडु से। ठीक है, अगला क्वेश्चन बनता है कि संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र था, तो दोस्तों वो था अरिकामेडु। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चंस को आप ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत ही एकाग्रता से पढ़ेंगे, जो आप क्वेश्चंस को अच्छे से याद कर पाएँ और एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं तो आप सही करके आएँ। अगला है त्रिपिटक किस का धार्मिक ग्रंथ है? दोस्तों ये है आपका बौद्ध का, बौद्ध का धार्मिक ग्रंथ त्रिपिटक है। अगला है नालंदा विश्वविद्यालय विद्या का एक महान केंद्र था, यह किस धर्म से संबंधित है? तो दोस्तों ये जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कनिष्क प्रथम किसका पृष्ठपोषक था? तो दोस्तों ये था महायान बुद्धवाद का। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार अब क्या है? तो दोस्तों ये है विधिक अधिकार, यानी कि दोस्तों जो संपत्ति का अधिकार है वो मौलिक अधिकार से हटा करके कानूनी अधिकार यानी कि विधिक का अधिकार बना दिया गया है। अगला है दोस्तों, संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे सर्वोच्च न्यायालय में उठा सकता है? तो दोस्तों वो है धारा बत्तीस के तहत। ठीक है दोस्तों, अगर किसी का जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं वो दोस्तों अगर उसका हनन होता है तो वो सीधा सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपनी आवाज़ डाल सकता है कि यहाँ पे उसको परेशानी हो रही है। अगला क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकारों पर यथोचित प्रतिबंध कौन लगा सकता है? तो दोस्तों वो है संसद। संसद के द्वारा ही लगा सकता है अगर कोई आपातकाल की कोई स्थिति आती है उस मामले में। अगला है किसी कानूनी अदालत द्वारा लागू किया जा सकता है, तो दोस्तों वो है मौलिक अधिकारों को। ठीक है, वो जाके कोर्ट में फिर जाकर उसके ऊपर अपना विचार रखने के लिए अपनी समस्या बता सकता है कोर्ट को। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर बताएं, क्योंकि तो क्वेश्चंस ऐसे ऐसे हैं कि एग्जाम में आए हुए हैं और आपको कई बार होता है कि एग्जाम में क्वेश्चंस पढ़े हुए होते हैं लेकिन दो ऑप्शंस में कंफ्यूजन होती है। वो कंफ्यूजन दोस्तों कभी दूर होगी जब आप बार बार क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, रिविजन करेंगे और अपनी स्टडी को अच्छे से करेंगे और बार बार क्वेश्चन से रूबरू होंगे और उन प्रिपरेशन को निरंतर करते रहेंगे जब तक आप अपनी जो मंजिल है उसको पा नहीं लेते। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पच्चीस का संबंध है, तो दोस्तों वो है धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार से। दोस्तों हम अक्सर डिबेट में सुनते हैं कि हमारा जो अनुच्छेद पच्चीस, अनुच्छेद पच्चीस दोस्तों क्या है, तो यही है धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार देता है हमें।
अगला है विश्व की सबसे बड़ी झील का नाम है, तो दोस्तों वो है कैस्पियन सागर। ठीक है, अगला है क्वेश्चन है कि विश्व में सबसे विशाल मरुस्थल भूमि कौन सी है? तो दोस्तों वो है आपकी सहारा मरुभूमि। ठीक है, और दोस्तों अगला क्वेश्चन बनता है कि विश्व की सबसे लंबी नदी है। दोस्तों विश्व की जो सबसे लंबी नदी है वो है नील नदी। ठीक है, और आप जानते हैं कि जो हमारे हिंदुस्तान की सबसे लंबी नदी है दोस्तों वो है गंगा नदी। अगला है ग्रेनाइट कौन सा सेल है? तो दोस्तों ये है, कई बार क्वेश्चन आता है ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टान है दोस्तों, तो ये आग्नेय सेल, आग्नेय चट्टान। आप इस तरफ से क्वेश्चंस के शब्दों के साथ अगर वो एग्जामिनर खेलेगा तो आप उसको पकड़ लेंगे और तभी पकड़ पाएंगे जब आपने क्वेश्चंस को हर तरीके से बार बार पढ़ा होगा तभी। अगला है दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि आते हुए क्वेश्चंस भी अगर शब्द खेल जाता है ना तो हम उस समय, क्योंकि हमारे पास टाइम कम रखते हैं, हम कंफ्यूज होकर उसको छोड़ देते हैं, गलत टिक करके आते हैं, इसलिए दोस्तों ध्यान रखेंगे। अगला, संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये है आपका डेनमार्क में। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य के लिए शोर की सह सीमा लगभग होती है, यानी कि दोस्तों कितनी की वो शोर सह सकता है? तो दोस्तों वो है पिचासी से नब्बे डेसिबल तक की। दोस्तों अगला क्वेश्चन यहीं से बनता है कि डेसिबल नापने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि दोस्तों डेसिबल किस लिए उपयोग किया जाता है? तो ध्वनि की तीव्रता को नापने के लिए। अगला क्वेश्चन है, सभी रंगों को सोख लेने और किसी को भी परावर्तित ना करने वाली वस्तु दिखाई देती है। दोस्तों ये काली दिखाई देती है, यानी कि जो सबको सोख लेती है, रिफ्लेक्ट नहीं करती है दोस्तों, तो काली दिखाई देती है, और जो सब दोस्तों सबको सोख कर और सबको एक रिफ्लेक्ट करती है दोस्तों वो आपकी सफ़ेद दिखाई देती है। अगला है, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की? तो दोस्तों वो है मैक्सवेल ने करी है। कंफ्यूज नहीं होंगे, आगे से अगर क्वेश्चन आएंगे तो गलत नहीं करेंगे। अगला है सौर ऊर्जा का स्रोत है। दोस्तों सौर ऊर्जा का जो स्रोत है वो नाभिकीय संलयन है, और दोस्तों यही जो क्वेश्चन बनता है कि हाइड्रोजन बम भी है वो भी दोस्तों नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर काम करता है। अगला है वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है। तो दोस्तों ये कारण है धूल कण के कारण, यानी कि वायुमंडल धूल कण होते हैं उसके कारण प्रकाश फैलता है, फैलाव होता है और हर प्रकार के रंग दिखते हैं। अगला है दोस्तों त्रियाम लेजर किरण की सहायता से छाया चित्र बनाने की विधि का नाम है। तो दोस्तों उसे हम होलोग्राम के नाम से जानते हैं। दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन पढ़े भी होंगे, आपने देखा होगा, ये सारे क्वेश्चन याद रखेंगे। अगला तड़ित चालक बने होते हैं, तो दोस्तों ये बने होते हैं तांबे के। दोस्तों अभी बारिश के समय बिजली गिरने की बहुत सारी संभावना होती है, तो जो बिल्डिंग होती है, ऊंची इमारतें होती हैं, उनको क्षति से बचाने के लिए ऊपर लगाया जाता है, जो अर्थ लेकर जो भी किरणें गिरती हैं, जो भी बिजली गिरती है, सीधे धरती तक ले जाते हैं। अगला कंप्यूटर में वायरस क्या है? तो दोस्तों जो है वह प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर को हानि पहुंचाता है। अगला क्वेश्चन है विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है, तो दोस्तों वो मनाते हैं हम आठ सितंबर को।
अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, तो दोस्तों वो अभी गत अभी कुछ दिन पहले यानी कि 14 अगस्त को गया है, यानी चौदह अगस्त को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हैरी पॉटर सीरीज की पुस्तक लिखी है, तो दोस्तों ये लिखी है जेके रोलिंग ने, ठीक है। अगला दोस्तों आज का तीसरा और अंतिम क्वेश्चन है कि मेरी छोरी को दो बिन नोबेल पुरस्कार किन भिन्न श्रेणी में मिले हैं? दोस्तों ये थोड़ा गलत हो गया है, ये मेरी छोरी मेरी, मेरी क्यूरी को किन दो क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार मिला है दोस्तों, किन दो श्रेणियों में मिला है? तो ये है दोस्तों भौतिक और रसायन में, यानी दोस्तों मैडम जो मेरी क्यूरी को मिले हैं वो दो में मिले हैं, भौतिक और रसायन में। दोस्तों आप जरूर बताएं कि आपको क्वेश्चंस कैसे लगे, वीडियो कैसे लगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर लें, चैनल पर नहीं चैनल सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों में शेयर करें और दोस्तों सभी एजुकेशन ग्रुप में इसको शेयर भेज दें, और हाँ नोटिफिकेशन बेल नहीं दबाएं तो दबा लें, ठीक है दोस्तों। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।